प्रदेश में महिला उत्पीडन की घटनाओं को सक्ती से रोकने के निम्मित उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वुमेन पावर 1090 की स्थापन की गई है जिसमें महिला शसक्ती करण की दिशा में वुमेन पावर लाइन ने अपनी एक अलग पैचान बनाई है बुदवार को थाना अध्यक दीरस सिंग सोलंकी वा पुलिस स्टाफ ने गराम दुलालपुर खास के प्राद्मिक विधायक में एकत्र महिलाओ वा छात्राओ को उनके अधिकार एवम कानूनों के बारे में जानकारी दी जिसमें एस एचो धीरस सिंग सोलंकी ने कहा कि महिलाओ की सुरक्षा के लिए हर पर पुलिस सत्वर है किसी भी संकट में महिलाओं 1090 डायल 100 पर कॉल करें खुले सुनकी सुरक्षा के लिए फौरण मौके पर पहुचेगी और कहा कि आज की महिलाएं किसी भी छेत्र में पूरूसर से पीछे नहीं है वहीं अभी बाबा को को चाहिए कि वह भी अपनी बेटियों को बेटों के बरावर का दिकार दें ताकि आगे चल कर बेटी भी पर परिवार का नाम रोशन करें इस्पेक्टर राजश कुमार कुंदी ने कहा महिलाओं की सुरक्षा के लिए सरकार वा प्रिशाशन गंबीर है इस दौरान उन्होंने चाट-शात्राओं को सुरक्षा के टिप्स बताए उन्होंने महिला हेल्प-लाइन के नंबर 1090 और टायल लाए जाना चाहिए या तुम्हारे ताओ या चाचा घर में सराप पी आता है कोई या तुम्हारी ममी से बत्तेमी जी करता है तो तुम सीदे सीदे 1090 नंबर लगा दो या सो नंबर लगा दो वन डबल जीरो वह तनमर लगा हुए या 1090 नंबर ना इतना है या रेखा थूम्हारे वहर हुआ हो सकता है तुम्हारे महल या पार्शान जो है तबहुए है और एक दिन धंगायागा अगले दिन जापड़माने को तयार रहेगा और फिर चौटे-पाच्वी दिन तो लाटी लेकर तैयार मिलेगा कि विकर लाटी के सुद्री अभरांटों ने एक दो भूज में रखिया है दस मत्व है यह कि यह मुवाल नंबर है दस मत्व है आपको पर परिशन कर रहा है आप कोई परेशन कर रहा है आपको कोई परेशन करता है तो आप सीदे बस मद्बा नमर मिलाईए और बस इसको बता देजिए कि हम खना जागा के रहने वाले हैं और हमारे हैं परोफ़ों इस तरह से वह यह हस्टान है को अजमें यह महला के साथ मार्फ़ों करना है यह बस मद्बे के उन महलाओं के लिए है कि महला अपना अपनी मुआल से करा दे किसी दूसरे नमर से करा दे लगिन उसकी पहचान को वोट नहीं रख़ा जागा उसे किसी को ये नहीं बता जागा कि यह कौन कहां से जाएगी सीधे-सीधे जो परेशान कर रहा हुगा और उस किसी भी मुबाइल नंबर से बता देगी कि मेरा हस्बेंट परेशान कर दा परोज का लड़का परेशान कर दा तो उसके मुबाइल नंबर को भी नहीं बता जागा कि यह भाने सूचना कहां से महीं सीदे उसके खिलाब कारवाई होगी